Bigg Boss OTT three के लिए प्रतिज्ञा के कृष्ण को जो है अप्रोच कर लिया गया है, ऐसी गॉसिप मेरे हाथ लग चुकी है। अब Bigg Boss OTT season two की अगर बात करें तो भाई बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस हुआ। अभी तक अभिषा का अभिया का, एलविशा का, ऐसे काफ़ी सारी जो जोड़ियाँ बनी जो लोगों को पसंद आई, एलविश, फुकरा इंसान, मनीषा, जिया शंकर, ऐसे ये चार लोगों को जो है अभी तक भूल नहीं पाए हैं लोग। लोग जो है उनका कहना ये है कि अब बिग बॉस सत्रह तो चलो ख़त्म हो गया है, हमने काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया, मुनव्वर फारूकी को हमने जिताया, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पर्सनल जा चुका था, पर Bigg Boss O T T season two के हैंगओवर से अभी तक नहीं निकल पाए हैं हम, वो इतना अच्छा सीज़न था। अब ऐसा सब चीज़ें रिव्यू अगर मिल रहे हैं तो Makers भी तो कुछ करना चाहेंगे कि जैसे टू इतना ज़्यादा फेमस हुआ, थ्री भी इतना ज़्यादा फेमस हो। काफ़ी सारे यूट्यूबर्स को अप्रोच किया गया है और काफ़ी ज़्यादा हिट बनाने की कोशिश जो है वो Makers कर रहे हैं। हर साल वो हिट बनाने की कोशिश तो करते हैं, काफ़ी बढ़िया बढ़िया कंटेस्टेंट लाने की कोशिश करते हैं, पर जब कंटेस्टेंट आते हैं तब जिस तरीके की इंटरफेयर जो है बिग बॉस करते रहते हैं, Makers करते रहते हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा चिढ़ जाते हैं लोग। जैसे कि हम लोग बिग बॉस सत्रह में भी काफ़ी ज़्यादा चिढ़े थे, जब एक हफ्ता बिग बॉस ने अपनी बोलती बंद कर ली थी तब एक हफ्ता काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चला था बिग बॉस सत्रह लास्ट में। फिर अब जो है बिग बॉस टू इसीलिए इतना ज़्यादा फेमस चला क्योंकि उन्होंने अपने आप ही कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ सब चीज़ें की, इंटरफेयर कुछ नहीं हुआ। बट इस बार जो है Bigg Boss O T T season three में जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे कंटेस्टेंट लाने की कोशिश कर रहे हैं। जहां पर अगर आप लोगों को पता हो प्रतिज्ञा का, प्रतिज्ञा सीरियल में जो है जो करेक्टर ने कृष्ण का रोल किया था जिनका नाम है अरहान बहल, अरहान बहल, अरहान बहल को जो है अप्रोच किया गया है। बोला जा रहा है कि इनकी पर्सनालिटी काफ़ी ज़्यादा अतरंगी है और लोग इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद कर सकते हैं, इसीलिए इनके बारे में काफ़ी ज़्यादा चर्चा इंडस्ट्री में सुनी गई है, इसीलिए इनको अप्रोच कर लिया गया है। देखेंगे कि आखिरकार ये हामी भरते हैं, ये आते हैं या नहीं आते हैं। पर देखा जाए तो जिस तरीके से बिग बॉस ने बहुत ही ज़्यादा पर्सनल चला गया बिग बॉस इस बार सत्रह में मुनव्वर फारूकी आयशा खान को ले आए, बहुत सारी चीज़ें जो है की है, समर्थ को लेके आ गए, अभिषेक का ऐसा सब चीज़ें हुआ, ईशा के इतनी ज़्यादा धज्जियाँ उड़ाई गई, बहुत सब चीज़ें जो है सामने आई। तो ये सब चीज़ें देखने के बाद जो अच्छे सेलिब्रिटीज़ है ना वो आना ही नहीं चाहते हैं। उन्होंने पहले ही रिव्यू दिया था कि भाई अगर हमें अप्रोच किया गया तो हमें अपना बैकग्राउंड देखना पड़ेगा कि कहीं हमने ब्रेकअप तो नहीं कर लिया था किसी से। तो काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं। मुझे लगता है कि ऐसी हरकतें इस ओटीटी में अगर ये लोग ना करें तो आगे और भी ज़्यादा बेटर मिलेंगे। और मैं तो चाहती हूँ कि ये ओटीटी भी काफ़ी ज़्यादा फेमस रहे और हम लोग बहुत सारी गॉसिप करें और इन्जॉय भी काफ़ी ज़्यादा करें। क्या कहते हैं आप? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।